जोहार दोस्तों, मैं मोनिका कुमारी आप सभी का Study4Goals पे स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ बेसिकली आज जो G20 काफ़ी अभी चर्चित मुद्दा है, ठीक है, तो हम लोग G20 के बारे में ही समझने वाले हैं, इसके बारे में जानने वाले हैं और इससे रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। G20 क्या है, इसकी स्थापना कब हुई, इसके मेंबर्स कितने, इन सब चीज़ों को हम लोग यहाँ समझेंगे। और अभी G20 की अध्यक्षता आपको पता है कि हमारा भारत कर रहा है, ठीक है। अभी इसकी प्रेसिडेंसी भारत को मिली हुई है, तो हम लोग इसके बारे में आज हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। तो दिसंबर 1 2022 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक अभी भारत इसकी अध्यक्षता करेगा G20 की, ठीक है। तो बेसिकली G20 होता क्या है, तो इसमें 19 देश शामिल है, ठीक है, और एक यूरोपियन यूनियन शामिल है। तो 19 देश वो कौन-कौन शामिल है मैं वो भी बताऊंगी, लेकिन अभी आप उससे पहले ये देख लीजिए कि जो थीम इसका रखा गया है वो क्या रखा गया है, वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है। ये संस्कृत में है वसुधैव कुटुंबकम। और इसके अलावा भी थीम है कि one one earth one family और वन फ्यूचर, ठीक है, ये भी एक थीम है। तो 19 कंट्रीज़ जो होते हैं उसमें कौन-कौन मेंबर्स शामिल होते हैं वो आप देख लीजिए। जो 19 कंट्रीज़ और एक यूरोपियन यूनियन है उसमें कौन-कौन कंट्रीज़ है वो आप देख सकते हैं। Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom means जो हमारा ब्रिटेन है, यूएसए, अमेरिका जो है और यूरोपियन यूनियन। तो आप देख सकते हैं यहाँ काफ़ी शक्तिशाली और डेवलप्ड कंट्री शामिल है, ठीक है। कनाडा हो गया, चाहे चाइना हो गया, फ्रांस हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ब्रिटेन हो या अमेरिका हो, रशिया हो, ये सब मीन्स खुद में काफ़ी विकसित और एक तरह से जापान भी, ठीक है, ये सब काफ़ी विकसित और ताकतवर देश है हर चीज़ में, मीन्स इनकी मीन्स कह सकते हैं आगे है। तो जो 2023 में जो तो इंडिया में हो रहा है हमें पता है कि भारत की प्रेसिडेंसी कर रहा है, लेकिन उससे पहले 2022 में कहाँ हुआ था, तो ये इंडोनेशिया की राजधानी बाली वहाँ पे हुआ था, ठीक है। G20 का समिट इंडोनेशिया में हुआ था जो 2022 में था। और अभी इंडिया में हो रहा है, बट नेक्स्ट जो होगा 2024 वो कहाँ होगा, वो ब्राज़ील में होगा। ये एक साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है, उसी का कंट्री है, ठीक है। ये आपको दक्षिणी अमेरिका में देखने को मिल जाएगा। G20 की स्थापना कब हुई थी? ये 1999 में हुई थी। और 1990 के दशक में पूरा विश्व, ठीक है, काफ़ी फिनेंशियल क्राइसिस से गुजर रहा था, काफ़ी समस्याएं हो रही थी। इसी को मीन्स इस पर्पस से कि किस तरह पूरे देश को मीन्स पूरे विश्व को एक अच्छे अर्थी के साथ ले जाया जाए, अर्थव्यवस्था अच्छे से विकसित हो सके, ठीक है, हर देश में एक डेवलपमेंट हो सके, सभी देशों के जो भी लोग हैं सबको रोजगार मिल सके, सारे इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस चीज़ों की शुरुआत हो गई थी। आगे हम लोग देखते हैं कि G20 के मेंबर्स तो हम लोग देख ही लिए हैं, ठीक है। आप यहाँ पे चाहें तो इन लोगों के जो फ्लैग है वो भी यहाँ पे देख सकते हैं, आपको नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा तो आप वहाँ पे देख सकते हैं। G20 दुनिया का पचासी परसेंट अर्थव्यवस्था अपने नियंत्रण में रखता है, क्योंकि इसमें 19 देश प्लस एक यूरोपियन यूनियन जो शामिल है, ठीक है। तो इसमें जितने भी हर देश में जितनी भी जनसंख्या है, ठीक है, तो जितना भी उनका एक तरह से व्यापार होता है, ठीक है, एक, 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 एक तरह से कह सकते हैं कि जो भी आ, उन उनका इन आयात और निर्यात होता है, ठीक है, आ, पूरे विश्व में होता है। आपको पता है कि भारत अगर इंपोर्ट करता है तो वो एक्सपोर्ट भी करता है, तो उसी तरह जो भी और अन्य देश है वो भी तो ये सब चीज़ करते हैं। तो इस प्रकार अर्थव्यवस्था में G20 के जो लोग हैं उनका 85% ये नियंत्रण रखते हैं और G20 में 66% जनसंख्या पूरे विश्व की शामिल है। 75% ये व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में ये अपना दबदबा रखते हैं, ठीक है। 80% ग्लोबल इन्वेस्टमेंट, वैश्विक निवेश, ठीक है, इनके अंदर आता है G20 के अंदर। यहाँ एक प्रश्न उठता है कि G20 का मुख्यालय कहाँ है और इसके अध्यक्ष जो होते हैं कौन है, क्योंकि हम हमेशा सबके पढ़ते हैं कि किसी ना किसी चीज़ का हर किसी का एक अध्यक्ष होता है, सीईओ होता है, हम नाम इस चीज़ को जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि G20 का मुख्यालय कहाँ पे है या क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ क्लियर कर देना चाहूँगी, G20 का कोई मुख्यालय नहीं होता है। जिस देश उसकी अध्यक्षता करते रहता है G20 की, वहीं उसका मुख्यालय बन जाता है, वही उसका अध्यक्ष बन जाता है। इसका कहीं भी मुख्यालय फिक्स नहीं है। जैसे हम सुनते हैं ना कि इसका मुख्यालय जनेवा में है, इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है, तो इस प्रकार इसका मुख्यालय कहीं नहीं है, ठीक है। तो इसका जिस देश में अध्यक्षता होती रहती है वही देश इसका मुख्यालय बन जाता है। जैसे अभी भारत अध्यक्षता कर रहा है तो वो मुख्यालय बन गया है G20 का। आप यहाँ मोटो देख सकते हैं, वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर, ठीक है, वसु वसुधैव कुटुम्बकम जो संस्कृत में है। आप ये भी जान लीजिए कि इंडिया अभी अध्यक्षता कर रहा है, तो इंडिया अपने कुछ जो मित्र देश है, ठीक है, उनको भी इनवाइट किया है। वो किसे किसे इनवाइट किया है? बांग्लादेश को, इजिप्ट को, मॉरिशस को, नाइजीरिया को, नीदरलैंड को, ओमान को, स्पेन को, सिंगापुर को और यूएई को एज अ गेस्ट कंट्री ये लोग को आमंत्रित किया है इंडिया अपने तरफ से, ठीक है, कि आप आइए, आप भी इस चीज़ को पार्टिसिपेट कीजिए। यहाँ पे आप वर्ल्ड के मैप पे G20 को देख सकते हैं, ठीक है। जो भी कलर कलर किया हुआ है वो G20 का है, जैसे Canada, America, Mexico, Brazil, Argentina, Argentina, Australia, ठीक है, Indonesia, South Korea, Japan, China, India, Saudi Arabia, South South Africa, ठीक है, Turkey, Italy, France, Germany, United Kingdom, Russia, ठीक है, ये आप इन लोगों को एज अ वर्ल्ड मैप में भी देख सकते हैं। आप यहाँ भी देखिए, ठीक है, वर्ल्ड पॉपुलेशन का, ठीक है, रिप्रेजेंट करते हैं ये लोग 65%, वर्ल्ड ट्रेड 79%, वर्ल्ड इकोनॉमी 84%, वर्ल्ड कार्बन एमिशन 79%। आगे हम लोग देखते हैं कि भारत में अभी लगभग 60 शहरों में, ठीक है, मीटिंग्स हो रहे हैं, ठीक है, और अभी होते रहेंगे। 200 से अधिक बैठक भी होगी 1 मार्च से 2 मार्च 2023 जो अभी हमारा बीत गया मार्च, ठीक है, तो विदेश मंत्रियों का बैठक भी हुआ था, ठीक है, नई दिल्ली में। प्लस G20 देशों का कार्य क्या है वो आप देख लीजिए कि मीन्स ये लोग बेसिकली अगर इतना मीटिंग करते हैं तो किस चीज़ पे ये लोग बात करते हैं, ठीक है, इनका टॉपिक क्या रहता है वो आप देख लीजिए। वैश्विक स्थिरता की सुरक्षा करना, विकसित देशों और उभरती अर्थव्यवस्था के बीच समावेशी सहयोग करना, और जलवायु परिवर्तन, ठीक है, नौकरियों और सामाजिक सुरक्षा के मुद्दे, ठीक है, असमानता, कृषि, प्रवास, भ्रष्टाचार के वित्तीय पोषण, ठीक है, मादक पदार्थों की तस्करी को रोकना, खाद्य सुरक्षा एवं पोषण विघटनकारी प्रौद्योगिकियों जैसी मुद्दों को शामिल करने तथा सतत विकास, जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है जो 17 दिए गए यूएन के तरफ से, ठीक है, उस चीज़ को हासिल करना। तो ये सब इनका टॉपिक रहता है, इस पे ये चर्चा करते रहते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो G20 कंट्री है वो लोग भी, प्लस में जो as a guest country invited है उनको भी यहाँ पे कलर से किया हुआ है, ठीक है। अब हम झारखंड के ये में देख लेते हैं कि जो भी रांची में जो मीटिंग हुआ है, ठीक है, यहाँ पे लगभग 20 फॉरेन डेलीगेट्स आए थे, ठीक है। यहाँ पे आप साथ साथ डिपार्टमेंट ऑफ साइंस के मेंबर्स थे, ठीक है, आईआईटी के मेंबर्स थे, नीति आयोग के मेंबर्स थे, फिर council of scientific and industrial research जो हमारा विभाग है उसके मेंबर्स थे, मीन्स वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद के भी members, ministry of science and technology के मेंबर्स भी यहाँ शामिल थे, ठीक है। इन सब के बीच यहाँ पे मीटिंग हुआ है, ठीक है। और ये R I I G conference G20 हमारा रांची में जो हुआ, ठीक है, यहाँ पे बेसिकली मुद्दा क्या था, जो हमारा सोलर एनर्जी होता है, ठीक है, आपको पता है जो सूरज से, सूरज की रोशनी से सोलर एनर्जी का मीन्स बनता है, आ, उत्पाद होता है, मीन्स प्रोडक्शन होता है सूरज की रोशनी से, तो उस चीज़ पे ध्यान दिया गया, उस चीज़ पे मीन्स ये इस टॉपिक को मुद्दे पे डिस्कशन किया गया, ठीक है। तो टॉपिक पे डिस्कशन हुए और ये जिसका फुल फॉर्म आप नाम जान लीजिए, अगर प्रश्न बन जाए झारखंड के एग्जाम में तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि research and innovation initiative gathering, ठीक है। इसका फुल नेम जो है इस चीज़ को आप ध्यान देते चले, ठीक है। Making material materials for sustainable energy पे डिस्कशन हुआ, ठीक है। ये ये इस तरह का फिर क्या था, scientific challenges and opportunities for achieving a sustainable blue economy, ठीक है। एस्टेब्लिशिंग बायोडाइवर्सिटी मीन्स जैव विविधता पे भी डिस्कशन हुए, बातें हुई, ठीक है। Benefits of the economy of the country, तो बेसिकली इन सब चीज़ों पे चर्चा किया गया। तो सारे मेंबर्स थे, ठीक है, इन लोग इतने बड़े बड़े मेंबर्स, इतने बड़े बड़े डिपार्टमेंट के मेंबर्स लोग थे, ठीक है। तो ताकि इन सब चीज़ों पे बात किया जा सके कि आ, कैसे क्या विकास करना है हर फील्ड में। अगर department of science and technology के मेंबर्स थे तो कहीं ना कहीं साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे कैसे और डेवलपमेंट किया जाए, कैसे आगे बढ़ा जाए, इस चीज़ पे बात किया गया होगा, ठीक है। और नीति आयोग का जो अपना काम है वो उस पर डिस्कशन हुआ होगा। इन सब चीज़ों को लेके सारे यहाँ पे चर्चे हुए, मीटिंग हुआ, बैठक हुआ, ये सारा हो चुका है। तो रांची में तो ये झारखंड में अब तो हो चुका है। तो अब हम लोग यहाँ पे ये हो गया G20 के बारे में जो भी एक बैकग्राउंड समझना था, हिस्ट्री समझना था, इसके बारे में जानकारी लेना था, वो हम लोग कर लिए। अब हम लोग एमसीक्यू करते हैं और इसके थ्रू भी आप मीन्स और भी पॉइंट्स साथ ही साथ जानते चलिएगा। G20 से रिलेटेड आपको और भी जानकारी थ्रू एमसीक्यू ही मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न क्या बोल रहा है, वर्ष 2023 में G20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की? तो भारत ने की है। अभी पता है अभी भारत ही अध्यक्ष बना हुआ है। तो G20 समिट में इसके नेता हर साल जुटते हैं और वैश्विक अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने पर चर्चा करते हैं, ठीक है। तो इनका मेन मुद्दा जो रहता है वो अर्थव्यवस्था इकोनॉमिक पे ही रहता है, ठीक है, कि कैसे इकोनॉमिक को बढ़ाया जाए। अगला प्रश्न है, वर्ष 2023 में G20 शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो ये एटीन्थ नंबर का संस्करण चल रहा है। इससे पहले जो इंडोनेशिया में हुआ था वो सेवनटीन नंबर का था और ब्राज़ील जो करेगा वो नाइनटीन्थ नंबर का हो जाएगा, क्योंकि अभी एटीन चल रहा है तो उसके बाद नाइनटीन ही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन G20 का सदस्य नहीं है? तो कौन सदस्य नहीं है, ऐसे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, थोड़ा अगर क्वेश्चन को टफ कर दिया जाए तो। तो सिंगापुर नहीं है, ठीक है, बाकी इंडोनेशिया, मैक्सिको, तुर्की, टर्की है।
अगला प्रश्न है G20 शिखर सम्मेलन का लोगो कहाँ से प्रेरित है? तो हमारा जो ये भारत का अपना तिरंगा झंडा है, ठीक है, वो उससे प्रेरित है, तो इंडियाज नेशनल फ्लैग से, तो ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, G20 के तहत आयोजित थिंक ट्वेंटी बैठक का मेजबानी कौन सा राज्य किया? तो ये भोपाल में हुआ था, मध्य प्रदेश के भोपाल में हुआ था। तो वहाँ पे काफ़ी मुद्दों पे डिस्कशन किया गया था, ठीक है। थिंक मतलब आप समझ ही रहे हैं, ठीक है, थिंक मीन्स पता है आपको, सोचना होता है। तो इस तरह वहाँ पे चीज़ों को उस, उस वैसे वैसे टॉपिक्स को डिस्कशन किया। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा शहर पर्यावरण और जलवायु स्थिरता पर G20 कार्य समूह बैठक का मेजबान है? तो ये बेंगलुरु है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर। हम लोग ऊपर देखे भी थे कार्य में कि जलवायु परिवर्तन से रिलेटेड वो डिस्कशन करते हैं, इनका काम रहता है, ठीक है। भारत की G20 की अध्यक्षता का जश्न मनाने के लिए किसने G20 theme Q R code launch किया है? तो पेटीएम ने किया है। जैसे हम जानते हैं क्यू आर कोड जो स्कैन करके हम पेमेंट करते हैं, ठीक है, तो वो पेटीएम ने ऐसा लॉन्च किया। अगला प्रश्न है, G20 health working group की पहली बैठक किस स्थान पर आयोजित की जाएगी? केरला पर की जाएगी, ठीक है, ये साउथ का स्टेट है, तो option C is correct answer. पहला G20 शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये अमेरिका में हुआ था 2008 में, ठीक है, वाशिंगटन डीसी। तो आपको बता दूं कि ये जब अमेरिका में 2008 में हुआ ना, तो तभी से अमेरिका में ये चीज़ फिर डिसाइड कर लिया गया कि जो भी देश के अध्यक्ष होते हैं ना, लाइक अगर किसी देश आप, आपको पता है कि अमेरिका में प्रेसिडेंट होते हैं, इंडिया में मेन प्राइम मिनिस्टर होते हैं, तो जो मेन मेन रहेंगे ना वो अध्यक्ष, वो देश के अध्यक्ष वो भी शामिल होंगे ये G20 समिट में। तो तब से ये स्टार्ट हो गया। और फिर जो जिस भी देश का होता है वहाँ पे सारे अध्यक्ष को, जैसे अभी आपको पता है फाइनली दिसंबर, नवंबर दिसंबर में जितने भी देश हैं ना, 19 देश प्लस यूरोपियन यूनियन, इनके जो भी प्राइम मिनिस्टर हो या प्रेसिडेंट हो, सब यहाँ पे इंडिया आएंगे। काफ़ी गर्व की बात है, G20 की अध्यक्षता अगर भारत देश को मिली है तो ये सच में बहुत प्राउड की बात है। ये पहली बार मिला है और ये एक बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो आप देखे भी होंगे कि झारखंड में रांची में काफ़ी खूबसूरत से रांची को सजाया गया था, डेकोरेशन किया गया था जब फॉरेन डेलीगेट्स आ रहे थे तो। तो इसलिए ये चीज़ मीन्स गर्व की बात है कि एक्चुअली में इंडिया को बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी मिला है, तो हम इंडियंस होने के नाते इतना प्राउड तो कर ही सकते हैं। भारत में आयोजित G20 शिखर सम्मेलन 2023 की थीम क्या है? तो क्या है? तो one earth one family one future और वसुधैव कुटुंबकम, ये दोनों ये थीम रखा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है, G20 शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किस देश ने की थी? तो फ्रेंड्स ये इंडोनेशिया ने किया था, ठीक है, जो मैं आपको बताई 17 नंबर का संस्करण था। उससे पहले भी कौन था? तो इटली किया था उससे पहले, ठीक है, और फिर भारत किया है अभी जो चल रहा है, और अब आगे ब्राज़ील करेगा, ठीक है।
अगला प्रश्न है, वर्ष 2022 में इंडोनेशिया की बाली में आयोजित G20 शिखर सम्मेलन की थीम क्या थी? तो वहाँ पे था रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, ठीक है। तो ये मीन्स कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए ये लोग इस चीज़ का थीम मीन्स इस तरह का थीम रखे थे। अगला प्रश्न है, G20 समूह की स्थापना कब हुई थी? तो ये उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी, ठीक है। आ, इसकी स्थापना किस तरह हुई थी आप ये भी देख लीजिए। सात देशों America, Britain, Canada, Germany, France, Japan और इटली के जो विदेश मंत्री थे, जो फॉरेन मिनिस्टर होते हैं, उनके द्वारा की गई थी, ठीक है। फिर धीरे धीरे अब ये G20 का रूप ले लिया है, तो ताकि दुनिया की प्रमुख एडवांस उभरती हुई अर्थव्यवस्था को एक साथ लाया जा सके, ठीक है। अगला प्रश्न है, G20 के सदस्य में शामिल है तो कौन-कौन शामिल होते हैं? तो 19 देश और एक यूरोपियन यूनियन। अगला प्रश्न है, भारत की G20 अध्यक्षता के तहत पहली महिला ट्वेंटी बैठक 2023 कहाँ आयोजित हुई है? तो ये संभाजीनगर महाराष्ट्र में आयोजित हुई, महिलाओं के हित में, महिलाओं के लिए ध्यान रखते हुए, ठीक है। और इसका थीम भी रखा गया था परस्यूट फॉर जेंडर इक्वलिटी, ठीक है, equity and dignity for women led development. अगला प्रश्न है, G20 विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो ये न्यू दिल्ली में हुई थी, मैं आपको बताई भी थी। अगला प्रश्न है, 2023 में G20 संस्कृति कार्य समूह की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो ये खजुराहो मध्य प्रदेश, आपको पता है ये काफ़ी फेमस जगह है, ठीक है। यहाँ आर्ट और कल्चर के पर्पज़ से ये काफ़ी ही मीन्स बेहतरीन प्लेस है, तो ये इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि आर आई आई जी का पूर्ण रूप क्या है? तो मैं आपको बताई थी research and innovation initiative gathering, option C is correct answer. अगला प्रश्न है, कितने आ, से कितने तारीख तक रांची में बैठक चली G20 की? तो फॉरेन डेलीगेट्स कब से कब तक आए थे? तो 2 मार्च से 3 मार्च तक ये चला था, ठीक है। तो ये थी G20 के बारे में जो भी जानकारी, क्योंकि अभी भारत इसकी अध्यक्षता कर रहा है तो आपको जानना मीन्स ज़रूरी हो जाता है ऐसे भी फ्रेंड्स। तो ये जो भी था G20 के बारे में मैं आपको यहाँ पे बता दी। साथ ही साथ इतने सारे एमसीक्यू से बहुत सारे प्रश्न और अलग-अलग पॉइंट्स भी आप अलग से भी जान गए। तो ये यहाँ पे G20 का टॉपिक समाप्त होता है। फिर नेक्स्ट वीडियो में कोई न्यू टॉपिक के साथ मैं आपको कुछ न्यू टॉपिक बताऊंगी, ठीक है। तो अभी के लिए इस टॉपिक को यहाँ समाप्त करते हैं। तो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए मैं आपको इतने सारे एमसीक्यू भी करवा दी हूँ, ताकि अगर ऐसे कुछ भी प्रश्न बनते हैं, क्योंकि झारखंड में भी रांची में जब फॉरेन डेलीगेट्स आए थे, सारे नीति आयोग के मेंबर्स थे, ठीक है, सब जब मीटिंग हो रहा था, तो यहाँ पे भी इस चीज़ का मीन्स सोलर एनर्जी पे बात किया गया था, सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे बात किया गया था। तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान देते चलना है। तो ऐसे में कुछ भी प्रश्न बनेंगे तो वो छूटेंगे नहीं। तो आज के लेक्चर को यहाँ पे समाप्त करते हैं। आप सभी का धन्यवाद।